Hello everyone and welcome to my channel judgements in criminal law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Amit Kashyap. Friends, Reserve Bank of India ने bank में locker रखने संबंधी नियमों में कुछ इंपॉर्टेंट बदलाव किया है। RBI का फर्दर इंस्ट्रक्शन है कि जिन भी कस्टमर्स के लॉकर्स ऑलरेडी bank में मौजूद हैं, उनको फिर से एक बार नए सिरे से अपने अपने बैंकों के साथ इन बदले नियमों के तहत नया locker एग्रीमेंट करना पड़ेगा। और अगर समय से वह इस locker एग्रीमेंट को नहीं करते हैं तो फिर इस परिस्थिति में उनके locker को फ्रीज कर दिया जाएगा, यानी कि उनका locker पूरी तरह से इनऑपरेटिव हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस पूरे नए locker एग्रीमेंट के संबंध में और वह क्या नए नियम हैं जिनके तहत RBI ने बैंकों के कस्टमर्स को दोबारा नए सिरे से इस bank locker एग्रीमेंट को करने को कहा है। मेरा यह वीडियो उन लोगों के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही जिनका locker ऑलरेडी bank में एग्जिस्ट करता है, उनको इस बदले हुए नियम को जानना बहुत ही जरूरी है। लेकिन यह वीडियो उनके लिए भी बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है जिन्होंने बैंक लॉकर्स के लिए अप्लाई कर रखा है या फिर जो भविष्य में bank locker लेना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना यह वीडियो और जानते हैं bank locker संबंधी नए नियम और एग्रीमेंट के संबंध में। फ्रेंड्स, 18 अगस्त 2021 को RBI ने एक मास्टर डायरेक्शन जारी किया था। इस मास्टर डायरेक्शन के द्वारा RBI ने बैंकों में रखे जाने वाले locker के संबंध में जो नियम है उनमें कुछ इंपॉर्टेंट बदलाव किया था। फर्दर RBI ने यह इंस्ट्रक्शन दिया था कि जिन भी customer के पास उनके bank में locker ऑलरेडी मौजूद हैं, उन कस्टमर्स को इन बदले नियमों के तहत अपने अपने बैंकों से एक बार फिर से नए सिरे से locker एग्रीमेंट करना होगा। मैं एक बार फिर से इस बात को क्लियर कर दूं कि जिन भी लोगों के पास locker इस समय बैंकों में मौजूद हैं, उन सभी लोगों को अपने अपने बैंकों के साथ locker के संबंध में एक नया एग्रीमेंट करना होगा। यह एग्रीमेंट बिल्कुल उसी प्रकार का होगा जैसा आपने locker खोलते समय किया था, लेकिन RBI ने locker संबंधी नियमों में कुछ बदलाव किया है, इसलिए इस बार का जो एग्रीमेंट होगा वह इन बदले नियमों के तहत किया जाएगा। इसके लिए बैंकों को अपने अपने ग्राहकों को एसएमएस के द्वारा, फोन के द्वारा सूचित करना था और उन्हें इस बात की जानकारी देनी थी और उसके बाद उन्हें इन्फॉर्म करना था कि वह bank में आकर अपने locker संबंधी नए एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट करें। इसके लिए RBI ने बैंकों को 31 दिसंबर 2022 तक का समय दिया था।
लेकिन समय सीमा पार होने के बाद RBI ने देखा कि bank locker एग्रीमेंट संबंधी जो भी आदेश था उसे पूरा करना तो दूर की बात है, बैंकों ने अभी तक बहुत सारे कस्टमर्स को इस बाबत सूचना भी नहीं दिया है। बहुत सारे ऐसे कस्टमर्स जिनका बैंकों में locker है, उन्हें अभी तक इस बात की सूचना नहीं है कि उन्हें अपने अपने बैंकों के साथ एक बार फिर से locker संबंधी नया एग्रीमेंट करना है। इसके मद्देनजर Reserve Bank Of India ने locker एग्रीमेंट संबंधी जो समय सीमा दी थी उसे बढ़ाकर 31 दिसंबर 2023 कर दिया है। इसका मतलब कि अब आप 31 दिसंबर 2023 तक अपने अपने बैंकों के साथ locker संबंधी नए एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। RBI ने बैंकों को यह निर्देश दिया है कि जून के अंतिम सप्ताह तक 50 परसेंट और सितंबर के अंतिम सप्ताह तक 70 परसेंट locker मालिकों के साथ नए नियमों के तहत एग्रीमेंट हो जाना चाहिए। RBI का अपने बैंकों को फर्दर निर्देश है कि इस बाबत वह जल्द से जल्द अपने locker के कस्टमर्स को इस बात की सूचना दें और locker संबंधी जो भी नया एग्रीमेंट करना है उसे तय सीमा पर एग्जीक्यूट करा लें। अब यहाँ पर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बात है और जो कार्य आपको करना है इस संबंध में क्रमशः मैं आपको बता दूँ। सबसे पहली बात, किसी भी bank में अगर आपका locker मौजूद है तो आप इस बात को ध्यान रखें कि 31 दिसंबर 2023 से पहले पहले आपको अपने उस bank के साथ locker संबंधी नया एग्रीमेंट एग्जीक्यूट कर लेना है। दूसरा, अगर आपके bank से इस बाबत आपको कोई भी एसएमएस या किसी भी प्रकार का सूचना नहीं दिया गया है तो इसमें बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है। कुछ ही समय में bank जो है वह इस संबंध में आपको सूचित कर देगा। लेकिन इसमें मेरा सुझाव यह है कि अगर आपको इस प्रकार की कोई भी सूचना नहीं है तो जब भी आप किसी भी काम से अपने bank जा रहे हो तो एक बार bank के मैनेजर से मिलकर आप इस बात को क्लेरिफाई कर लें कि उनके ब्रांच में जो locker आपका मौजूद है उसके संबंध में नया एग्रीमेंट RBI के निर्देश अनुसार हो रहा है या नहीं हो रहा है। और अगर वह प्रोसेस स्टार्ट है तो मेरा ऐसा सजेशन है कि फिर इसमें इस बात का इंतजार करना कि bank आपको एसएमएस करेगा या सूचित करेगा, तब जाकर आप उस नए bank locker एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट करेंगे। इससे बढ़िया है कि आप bank मैनेजर को कहकर स्वयं ही पहल करके उस bank locker एग्रीमेंट को 31 दिसंबर 2023 से पहले एग्जीक्यूट करा लें, ताकि लास्ट आवर रश से आप बच जाएं और भविष्य में locker के संबंध में किसी समस्या का सामना न करना पड़े।
अब आपको समझने वाली बात यह है कि पहली बार जब आपने locker खोला था तो जिस प्रकार से आपने locker एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट किया था, ठीक इसी प्रकार से इस बार भी आपको अपने locker संबंधी एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। यह पूरा का पूरा एग्रीमेंट पिछले बार की तरह ही स्टैम्प पेपर पे होगा। एग्रीमेंट की कुल दो कॉपियां तैयार होंगी, एक bank के पास रहेगा, एक आपको दिया जाएगा। आपके दो फोटोग्राफ्स लगेंगे। इसके अलावा केवाईसी संबंधी सारे डॉक्यूमेंट्स को आपको फिर से bank के पास जमा करना पड़ेगा। RBI का यह सख्त निर्देश है कि नए locker bank एग्रीमेंट के तहत जो भी कस्टमर्स अपने bank locker का फिर से एग्रीमेंट करा रहे हैं, उन्हें नए सिरे से अपने केवाईसी संबंधी जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसे bank में जमा करना होगा। इसके अलावा एग्रीमेंट में जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे वह सारे टर्म्स एंड कंडीशंस जो हैं वह RBI के दिए गए नए निर्देशों के अनुसार होंगे। साथ ही साथ इस एग्रीमेंट में आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस डालना होगा। आज के समय में अधिकतर व्यक्ति ईमेल यूज करते हैं, तो मेरा उन सबसे आग्रह है कि आप लोग उस एग्रीमेंट में अपने ईमेल को जरूर लिखें। इसके अलावा जिनके पास ईमेल नहीं है उनसे मेरा आग्रह है कि आप अपना एक ईमेल जरूर बना लें और उस ईमेल को उस एग्रीमेंट में जरूर लिख दें। हालांकि ईमेल लिखना कोई जरूरी नहीं है, लेकिन फोन नंबर देना बिल्कुल मैंडेटरी है। इसका कारण यह है कि RBI के नए निर्देश के अनुसार इस नए एग्रीमेंट के बाद आप जब भी अपना bank locker ऑपरेट करने जाएंगे तो इस परिस्थिति में bank के द्वारा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर और आपके ईमेल पर bank locker ऑपरेशन संबंधी एक सूचना भेजी जाएगी। एसएमएस और ईमेल के द्वारा आपको सूचित किया जाएगा कि आपके bank locker को फलाने दिन और फलाने समय पर ऑपरेट किया जा रहा है। सुरक्षा के लिहाज से यह बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर कोई अनऑथराइज्ड व्यक्ति आपके locker को ऑपरेट कर रहा है तो इस संबंध में आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल के एसएमएस या फिर ईमेल से तुरंत सूचना मिल जाएगी। इसीलिए मेरा आप सबसे आग्रह है कि फोन नंबर तो आपको देना ही देना है, लेकिन इसके साथ-साथ आप अपना ईमेल एड्रेस भी locker एग्रीमेंट में जरूर लिखें, ताकि जब भी आपका locker ऑपरेट हो तो इस संबंध में आपको प्रॉपर सूचना मिल जाए।